नमस्कार किसान भाइयों, चलिए मैं आज आपके लिए अपना चिप्सोना आलू दिखाता हूँ और किसान भाइयों अब दिखाएँगे इसमें लगभग size कितना हो चुका है। और ये एक नवंबर का आलू बोया गया था तो इसे लगा लीजिए इसको आज करीब अंदाज़ा लगा लीजिए कितने दिन हो चुके हैं आप। तो ये देखिए किसान भाइयों, इसकी पहले तो ये देख लीजिए इसकी हालत क्या है। और इसमें लगभग मुझे लग रहा है कि इसमें रोग भी आना शुरू हो चुका है। तो पहले किसान भाइयों, जो पहले हमने आलू खोद के देखा था, पहले तो हम उसे देखेंगे कि उनमें size क्या है, फिर हम देखेंगे इसमें रोग कौन सा चल रहा है इस समय। क्योंकि किसान भाइयों देखो, कल हमारे यहाँ जो बारिश पड़ी थी रात में तो उसके बाद बारिश के बाद जो रोग है ना, पहले से थोड़ा भी हल्का सा अगर रोग है तो वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। क्योंकि रोग के लिए नमी चाहिए और उसके लिए किसान भाइयों देखना है अभी आपके लिए कि कौन सा रोग है इसमें। तो चलिए मैं दिखाता हूँ। तो पहले किसान भाइयों हम उसी आलू को देखेंगे जो हमने पहले देखा था, ठीक है? क्योंकि उससे ही हमें पता चल जाएगा कि कितना मोटा हो चुका है। तो चलिए किसान भाइयों, लगभग मैं उसके पास आ चुका हूँ। तो चलो उधर चलते हैं। तो यहाँ पर किसान भाइयों हमने देखा था, अभी हम देखेंगे इसे खुद के। तो चलिए किसान भाइयों मैं दिखाता हूँ। और इसमें अभी मैं रोग भी दिखाऊंगा और मुझे कुछ इसमें वैसे मिट्टी तो ज़्यादा फूली नहीं लग रही है, लेकिन दिखाते हैं अभी। किसान भाइयों फ़र्क तो पड़ रहा है आलू में। जबकि किसान भाई देखो बार बार अगर इसी आलू को निकालने से जैसे ये जड़ होती है ना, ये वाली जो आप देख रहे हो, ये वाली जड़, ये तभी अब ये खाना बनाना शुरू कर रहा होगा, यानी ये जमना शुरू हुई होगी, मैंने ये दोबारा हटा दी, तो ये फ़र्क पड़ जाता है हल्का सा। कितने आलू थे, शायद चार पाँच थे, थोड़ा अंतर तो आया है। तो ये किसान भाइयों जो मेरा आलू है लगभग आज छप्पन दिन का हो चुका है।
तो किसान भाई देखो अब मैं सुबह का टाइम है, अब मैं दूसरी जगह जा रहा हूँ। तो फ़िलहाल मैं इस वीडियो को देखो आपके लिए मैं दिखा दूँ चिप्सोना आलू। देखो अभी तो फ़िलहाल कहीं कहाँ तो सही चल रहा है, कहीं कहाँ थोड़ी प्रॉब्लम है। तो किसान भाइयों जो प्रॉब्लम है उसको मैं कल आपको वीडियो में पूरी तरह बता दूँगा। तो इस चैनल को किसान भाइयों देखो आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, लेकिन कुछ किसान सब्सक्राइब तो कर रखा है उन्होंने, तो फिर बाद में वो दबा देते तो वो अनसब्सक्राइब हो जाता है। तो आपको क्या है कि जब पहली बार आप सब्सक्राइब दबाओगे तो वो सफ़ेद हो जाएगा, तो वही आपका सब्सक्राइब है, ठीक है। और फिर दोबारा अगर रेड हो गया आपका तो वो सब्सक्राइब हट गया है, तो उसको प्लीज़ देख लीजिए। तो किसान भाइयों ये मेरा चिप्सोना आलू है, तो इसकी देखो कल या परसों में फिर मैं एक वीडियो डाल दूंगा, इसकी थोड़ी बारीकी से दिखाऊंगा आपको रोक तो और उसका समाधान भी बता दूंगा मैं। तो वीडियो देखने के लिए किसान भाई दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आप बताइए मेरा ये छप्पन दिन का आलू कैसा है, और आपको बिल्कुल लाइव दिखाया मैंने, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नमस्कार किसान भाई, thank you.